नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है संघर्ष। अचानक खट की आवाज़ से राजन की नींद खुल गई। तेज हवाओं के साथ बारिश हो रही थी, इसलिए शायद कुछ गिर गया होगा। तकिए के नीचे से राजन ने मोबाइल निकाल कर टाइम देखा तो रात के दो बज रही थे। अभी थोड़ी देर और सो सकते हैं, ये सोचकर उन्होंने फिर से आंखें बंद कर ली, पर नींद तो कोसों दूर जा चुकी थी। मन भटकने लगा और पुराने दिन याद आने लगे। पिताजी की असमय मौत के समय वो दस वर्ष के ही तो थे। घर चलाने की समस्या आने लगी तो अम्मा मेहनत मजदूरी करती और खेलने खाने की उम्र में ही पड़ोसी चाचा के कहने पर वह भी अखबार बांटने का काम करने लगे। मौसम चाहे कोई भी हो, राजन सुबह तीन बजे उठकर अखबार का बंडल लाते और चार बजे से घर घर बांटना शुरू कर देते। फिर दस बजे से साइकिल की दुकान में झाड़ू पोछे का काम करने के बाद खाली समय में पढ़ाई भी कर लेते। बचपना ही था, कभी उठने में अलसाता न नुकुर करता तो अम्मा समझाती, तोते की तरह रटाती कि राजन बेटा कठिनाइयों से लड़ो, उनसे संघर्ष करो, अगर नहीं करोगे तो हार जाओगे। वही भी फिर उठकर उतने ही जोश से काम में लग जाते। जैसे तैसे करके आठवीं कक्षा तक पढ़ाई भी कर ली। फिर अम्मा ने जल्दी ही ब्याह कर दिया। चौबीस के होते होते दो बेटे भी हो गए, पर अब खर्चे पड़ गए थे तो वही दिन रात खूब मेहनत करते ताकि बच्चे उनकी तरह दर दर न भटकें, बल्कि पढ़ लिख कर बड़े आदमी बने। फिर जब तक बच्चे छोटे थे उन्हें स्कूल और कोचिंग में छोड़ने ले जाना, यही तो मकसद रह गया था। धीरे धीरे जिंदगी की गाड़ी पटरी पर चलने लगी। कभी वो थक भी जाते या मन हारने लगता तो अम्मा की दी हुई सीख याद आती और फिर से स्फूर्ति आ जाती। बच्चे शुरू से ही पढ़ने में तेज थी, इसलिए पहले छात्रवृत्ति फिर बड़ी क्लास में कोचिंग संस्थानों ने आधी फीस भी माफ़ कर दी। दोनों बेटे इंजीनियर बन गए तो ऊंची कंपनियों में नौकरी भी लग गई। फिर अच्छे घरों की लड़कियों से शादी कर दी। दो तीन साल बीतते पोते पोतियों से घर गुलजार होने लगा। खुशियाँ आने लगी थी तो मन को बहुत सुकून मिलता। पापा अब आप काम नहीं करेंगे, सुबह से कितनी मेहनत करते हैं, बहुत हुआ, अब आपके बेटे कमाने लगे हैं। बड़े बेटे ने कहा तो छोटा भी कैसे पीछे रहता, वही भी मनोहर करने लगा। हाँ मम्मी पापा, आप लोग हमारे साथ चलिए और ज़िंदगी के बाकी दिन अपने बच्चों के साथ चैन से बिताइए। सुनकर मन में घमंड सा आ गया, कितना अच्छा भाग्य है उनका। आज के ज़माने में जब बुढ़ापे में कईयों के बच्चे अपने माँ बाप के बेसहारा छोड़ देते हैं, ऐसे में मेरे बच्चे एक दूसरे से ज़्यादा सेवा करने की होड़ में लगे हुए हैं। बाबा मेरे साथ खेलने चलो, तभी पोती ने कहा, नहीं बाबा मेरे हैं, पहले मुझे कहानी सुनाएंगे। पोती उसकी शर्ट पकड़कर अपनी ओर घसीट रही थी। फिर दोनों में खींचातानी होने लगी। अचानक पत्नी की आवाज़ सुनकर उनकी नींद खुल गई।
उठिए जी, आज पेपर बांटने नहीं जाना है क्या? रजन को झकझोरते हुए उनकी पत्नी उन्हें जगा रही थी। वह चौंक पड़े। ओह, तो वो मैं सपना देख रही थी। हाँ, सोचते सोचते नींद आ गई थी शायद। ये सपना ही तो था। ऐसे शब्दों को सुनने के लिए तो उनके कान तरस गए थे, क्योंकि दोनों बच्चे विदेश में बस गए थे। यहाँ उनका था ही कौन। एक अखबार बेचने वाले को अपना बाप कहने में अब उन्हें शर्म जो आने लगी थी। बड़बड़ाते हुए वह उठ बैठे। उन्होंने एक नज़र अपने हाथों की लकीर पर डाली। संघर्ष अभी बाकी है। अभी तक अपनों के लिए मेहनत करते थे, अब अपने लिए करेंगे। सोचते हुए जल्दी से बरसाती पहनकर घर से निकल पड़े। धन्यवाद दोस्तों, अगर ये मेरी कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं ऐसी और नई कहानियों के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।